नमस्कार, आप Bharat Live देख रहे हैं। तेजस्वी यादव सहित राजद के कई अन्य नेता राजद के 25वें स्थापना दिवस पर मौजूद थे। तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार के 15 साल के शासनकाल को गिनाया और बताया कि किस तरीके से बिहार में अराजकता का माहौल है। वहीं अगर बात करें तो जेडीयू नेता नीरज कुमार ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और लालू प्रसाद यादव के 15 साल के कार्यकाल को अपराध का जंगल राज का कार्यकाल बता दिया। तेजस्वी यादव ने अपने संबोधन में नीतीश कुमार को घेरने का प्रयास किया और उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार न ही गरीब जनता से मिलते हैं, न ही उनकी समस्याओं को सुनते हैं, न ही उनके लिए कुछ करते हैं। इन तमाम मुद्दों को लेकर तेजस्वी यादव नीतीश कुमार पर हमलावर रहे। उस सभा में राजद के जितने भी नेता मौजूद थे, सभी ने एक एक करके नीतीश कुमार पर हमला बोला है। आपको बता दें कि नीतीश कुमार विकास पुरुष के रूप में बिहार में जाने जाते हैं। इसके पीछे कई ऐसे तथ्य दिए जाते हैं जिसकी वजह से उन्हें विकास पुरुष माना जाता है। माना यह जाता है कि नीतीश कुमार जब से बिहार की सरकार के बागडोर संभाले हैं, तब से नीतीश कुमार ने कई ऐसे कार्य किए हैं जो बिहार में अब तक नहीं हो पाए थे। आपको बताया कि तेजस्वी यादव इन तमाम हमलों के बीच नीतीश कुमार पर भेदभाव का भी आरोप लगाया और उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार सिर्फ और सिर्फ अपनी जाति के लोगों के लिए ही कार्य करते हैं, वहीं तक सीमित है। आपको बता दें कि नीतीश कुमार के लिए उन्होंने कई सलाह दे दी। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार को गरीब जनता से मिलनी चाहिए, गरीब जनता के सुख दुख में सहयोग करना चाहिए, उन्हें पता होना चाहिए कि बिहार की जनता कैसे रह रही है। बाढ़, कोरोना जैसी कई समस्याएं हैं बिहार में, जिसको लेकर वो नीतीश कुमार पर हमलावर रहे हैं। अब नीतीश कुमार ने उनकी बात मान ली है। तेजस्वी यादव ने जितनी बातें कही उन सभी बातों को नीतीश कुमार अब मान गए हैं। अब ऐसी खबरें आ रही हैं कि नीतीश कुमार फिर से पुराने वाले नीतीश कुमार होने जा रहे हैं। नीतीश कुमार ने पिछले पांच साल से एक कार्य को बंद कर दिया था, जो वो कार्य लगातार करते आ रहे थे जब से वो मुख्यमंत्री बने थे। अब नीतीश कुमार ये नया कार्य क्या करने जा रहे हैं हम आपको बताते हैं। नीतीश कुमार पिछले कई वर्षों से, आपको बता दें कि अप्रैल 2006 से मई 2016 तक उन्होंने बिहार में जनता दरबार लगाया, जिसके बाद पिछले पांच सालों से बिहार में जनता दरबार बंद है और नीतीश कुमार ने यह ऐलान कर दिया है कि जनता दरबार अब फिर से शुरू किया जाएगा। तेजस्वी यादव जिन जिन बातों पर टिप्पणी की उन सभी बातों को नीतीश कुमार ने अब उनको महत्व देते हुए अपने जीवन में उतारने की कोशिश कर रहे हैं। यानी सीधे तौर पे कहें तो नीतीश कुमार जो पहले जनता दरबार लगाया करते थे, अब फिर से वो जनता दरबार लगाएंगे। बताया यह जा रहा है कि देश 10 जुलाई या 12 जुलाई से बिहार में जनता दरबार लगाया जाएगा, जनता की समस्याओं को सुनी जाएंगी। जैसे नीतीश कुमार आज से पांच साल पहले तक, यानी पिछले 10 साल नीतीश कुमार ने यह काम किया है। इन कामों के जरिए ही नीतीश कुमार अपनी छवि को सुशासन बाबू के रूप में बना चुके थे, क्योंकि जनता दरबार में वैसे लोग आते थे जिनकी समस्या थाना प्रशासन कोर्ट के द्वारा नहीं सुनी जाती नहीं सुनी जाती थी। वैसे लोग जनता दरबार में आकर नीतीश कुमार को अपनी समस्याएं सुनाते थे और उन समस्याओं का निवारण बहुत जल्द होता था। उसके बाद नीतीश कुमार ने लोक निवारण एक पोर्टल भी लॉन्च किया, जिसके माध्यम से ऑनलाइन आप दर्ज करा सकते थे आपत्ति, लेकिन वो उतना कारगर नहीं रहा और नीतीश कुमार फिर से पुराने वाले नीतीश कुमार हो बनने का कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि नीतीश कुमार का ग्राफ जिस तरीके से पिछले चार पांच सालों में गिरा है, नीतीश कुमार को यह एहसास हो चुका है, बिहार के मुख्यमंत्री को यह एहसास हो चुका है कि क्या कमी, अब उसी कमी को तेजस्वी यादव ने जो सलाह दिया है उस पर उतरने की कोशिश कर रहे हैं। और देखने वाली बात होगी कि जनता दरबार ने नीतीश नीतीश कुमार ने ये जनता दरबार फिर से शुरू किया है तो कब तक ये चल पाता है और बिहार में इसका क्या प्रभाव निकल पाता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।